उज्जैन में एक चौंकाने वाला मामला सामने आया है। यहाँ नायब तहसीलदार ने नरवर के राजघराने के प्रतिष्ठित परिवार की महिलाओं को धारा एक सौ इक्यावन में बंद करने की धमकी दे दी। वहीं होम क्वारंटीन परिवार को तहसील कार्यालय बुलवाया जा रहा है, जिसकी शिकायत परिवार की महिलाओं ने कलेक्टर से की। देखिए ये खास रिपोर्ट। दरअसल यह पूरा मामला जमीन से जुड़ा है। जिस जमीन का यह मामला है वह अपर आयुक्त की कोर्ट में चल रहा है। बावजूद इसके परिवार को परेशान किया जा रहा है। पुलिस अधीक्षक और नायब तहसीलदार योगेश मेश्राम के खिलाफ अवैधानिक व अनाधिकृत कार्यवाही किए जाने की शिकायत कनकबली झाला ने कलेक्टर से की है। आपको बता दें कि ग्राम नरवर में उनकी पैतृक जमीन है, जहां खेती करने के दौरान आरिफ पटेल व दिव्य प्रभा पहुंचे और काम रुकवा दिया। मामले की शिकायत नरवर थाने में की गई। टीआई ने दोनों पक्षों को बयान के लिए समय नियत किया, लेकिन कोविड के कारण लॉकडाउन लग गया। अब आप ही सुनिए कनकबली झाला से किस प्रकार उन्हें परेशानी का सामना करना पड़ा।
अरे तहसीलदार साहब मेशराम जी, हम लोग क्या पता नहीं क्यों हम लोग को ऐसे पीछे पड़ गए। हम अपना खेती कर रहे हैं और वो अलग से वो दिव्य प्रभा और एक वो आरिफ बदमाश है, वो आके हम लोग को बोलने लगा कि नहीं आप यहाँ पर हकाई नहीं कर सकते, ये हमारी ज़मीन है और ये हमने लीज में ले रखी है और ये वो। और हम हमने कंप्लेंट करने गए और टीआई साहब के यहाँ हमने कंप्लेंट करी और उन्होंने उन्होंने बोला हम कथन लेने आएंगे। और अगले दिन पता चला कि बोला कि हम कथन लेने पहुँच रहे हैं, तो हम नीचे उतरे तो देखा कि वहाँ पर तो तहसीलदार साहब खड़े हैं और वो सीएसपी साहिबा खड़ी हैं। तो हमने बोला अरे ये क्या हुआ, ये ये क्या। फिर वो ऊपर चलने लगे, जाने लगे मेरे मदर इन लॉ के तरफ। तो मैंने बोला ये क्या हो रहा है, तो हम लोग भी पीछे पीछे दौड़ के गए और वो अंदर अंदर कमरे में चले गए। हम लोग को बाहर करने लगे कि नहीं बिल्कुल नहीं, वहाँ नहीं जाना है आपको, वो नहीं करना है, वो पता नहीं क्या क्या पूछा होगा उन्होंने उनसे। और आके नीचे आके नीचे उन्होंने पंचनामा बनाया। जहाँ ज़मीन, जिस ज़मीन पे हमारी पैतृक मेरी जो पैतृक ज़मीन है जहाँ पर हम लोग खेती कर रहे हैं, वहाँ पर जिसके जिसका मौका था हमने बोला भी आप वहाँ चल के पूछो ना सब लोगों से कि किसकी ज़मीन है। और संडे के दिन, लॉकडाउन के दिन, और हम हम बोल रहे हैं हमें कोविड की, हम पहली बार नीचे उतरे हैं कल घर अपने कमरे से, हम कमरे से बाहर नहीं निकल रहे और इस तरह से तंग किया। इसीलिए मैं आज हार के एकदम तंग होके मैं आई हूँ कि आज मेरा आज तो बिल्कुल न्याय हम मांग के ही रहेंगे कि इस तरह से इस तरह से किसी के भी दबाव में आके या क्या करके आप आप अपने अब अपने अपने उसका पोजीशन का फ़ायदा उठा रहे हैं। ये लोग ये लोग कहने लगे कि आप अगर आप आप उस ज़मीन पे गए और आपने खेती करने की कोशिश करी तो हम आपके ऊपर एक सौ इक्यावन का कार्रवाई करेंगे और आप लोगों को जेल में बंद कर देंगे। और हमारे पास हम और ये तो बिल्कुल विचाराधीन है अपर अपर आयुक्त के उस कोर्ट में।
तो देखा आपने किस प्रकार उन्हें लॉकडाउन और होम क्वारंटीन परिवार को परेशान किया गया।
बहरहाल अब देखना लाजमी होगा कि इस मामले में कलेक्टर द्वारा क्या कदम उठाए जाते हैं। Bureau report, MP news Ujjain.